तो नमस्कार कैसे आप लोग मैं प्रजबती आपका स्वागत है प्रजबती यूटूब चैनल पर तो दोस्तो आज मैं फिर आज ही रहूँ पांच गेस करो आज क्या हो सकता है पांच थमलेल तो देख लिया होगा आपने आज मैं आपको पांच बहुती कमाल के घर के बारे में बताने वाला हूँ दोस्तो यह जो घर है ना यह जो बिल्डिंग्स है ना बाकी सारे बिल्डिंग्स से अलग है क्योंकि कोई उल्टा है तो कोई सीधा है तो मतलब कुछ अजीब साय यार रोजम मसीनों के बारे में जानते थे और मतलब अलग अलग चीज़ों के बारे में तो मस्तो चाक क्यों ना यार आज मैं आपको कुछ अलग ही बता हूँ बहुत से लोग कमेंट कर रहे थे कि भाई कुछ अलग बना कुछ अलग बना तो लोग भाई आगया आज मैं आपको बताऊंगा पांच दुनिया के पांच सबसे कमाल के और अलग परकार वाले घर ठीक है तो चले इस कमाल की वीडियो को सुरू करते हैं और जान देते हैं पुरा डिटेल से कौन सी बिल्डिंग कहां पे है और उसमें क्या खासियत है और दोस्तों आप अपना एक प्यारा सा कमेंट भी करना तो चले वड़ते आगे वीडियो में दोस्तों यह कमाल की बिल्डिंग ये वैसे में मौझूद है यह दिखने में ऐसी लगती है जैसे आसमान से उल्टी नीचे गिर गई हो और दोस्तों इस बिल्डिंग की एक कमाल की बात यह है कि जब आप इसके अंदर जाकर देखेंगे तो आपको बाकी चीजे भी उल्टी दिखाई देंगी चाहिए वह गेट हो चाहिए वह सीड़ी हो जो दिखने में काफी अजीब सा लगता है इसे बनाने वाले ने इस पर काफी बारिकी से काम किया है जो की देखने पर नजर भी आता है तो आप इस बिल्डिंग के बारे में क्या कहेंगे कमेंट सेक्षन में कमेंट करके बताना दोस्तो यह विल्डिंग वेल्जियम में मौजूद है जिसे 1988 में बनाय गया था इसकी उचाइद 335 फूट के लगबग है और यह आईरन किस्टल से बनी हुई है जब आप इसे पहली बार देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि जैसे यह मैलो में लगने वाला जूला हो हाला कि इसके मजबूती पे काम किया जा रहा है जो कि काफी ते जबा इस बिल्लिंग को पल बर में नीचे गिरा सकती है दोस्तो इंसान के दिल के जैसा दिखने वाला यह बिल्लिंग अस्टेलिया में मौजूद है जब आप इसे पहली बार दूर से देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा जैसे कोई एलियन सिटी को खा रहा हो जो कि यह असल में आर्ट म्यूजियम है और इसे साल 2003 में बनाय गया है दोस्तो यह कमाल का घर निदरलेंड में मौजूद है यह घर दिखने में नकली लगता है लेकिन जब आप इसे अपनी आखों से देखेंगे तो इसकी डिजाइन आपको चौका देगी इसे क्यूब के आखार में बनाय गया है ताकि जमीन पर चलने वाले लोगों को और ज़्यादा स्पेस मिल सके और मैं आपको बता दू कि यह अंदर से तीन मंजिला इमारत है जिसे देखने के लिए दुनिया भड़ से लोग आते रहते है दोस्तों अमेरिका में मौझूद यह बिल्लिंग एक टोकरी जैसी लगती है इस बिल्लिंग को लूंगा बर्गर नाम की एक कमपनी के लिए बनाय गया था जो कि असल में टोकरीया बनाने का काम करती है इस कमाल के बिल्लिंग के उपर एक बड़ा सा हैंडल भी लगाया गया है ताकि बर्प छत पर जमा ना हो सके और यह बिल्लिंग को नुकसान पहुचाने से बचाता है तो फ्रेंड्स उमीद करता हुँ कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप मेंसे बात करना चाहते हैं तो आ जाओ इसना पर वहीं पर बात करेंगे ठिक तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाई